तो स्वागले जी आपका वान कीडे स्टेडियम में दूसरा मुकाबला जो सूपर संडे का है वो मुंबई और राजस्तान के बीच है मुंबई की टीम हारी फिर जीती तीन मैचेस लगातार जीती फिर हार रही है और सवाल वहाँ पर बहुत जादा है राजस्तान की टीम और इनकी लड़ाई 1 और 2 की होने जा रही है जबकि मुंबई के लिए भी लड़ाई टॉप 4 में आने की है कि उस एंट्री में हम भी अपना एक नाम बनाना शुरू करें अभी एंट्री तो मिले की नहीं इसी बारे में बात करेंगे सबसे पहले मुंबई को लेकर के भाई कि वांकडे में भी अब प्रेटाई तो होती है बॉलर्स की लेकिन जो बोलिंग बैटर होती है कम वाँ पर रंस खाएगी और डेफिलिटी आप आर-र की जो बोलिंग अटाय की आप उसको बैक करोगी कि वह कम से कम वाँपर करें तो रिकेन आले बाही तो और वो एन अब ह आपको रोकना पड़ेगा और मुंबाई की बोलिंग बहुत जबर्दस तरीके से टेस्ट होने वाली है बैटिंग पर उनके आपको भरोसा है लेकिन स्टिल आपको कम्पीट अगेंस अक्वालिटी फास्ट बोलिंग अटक जो हम बात करते हैं बोल टाइधिंग खेलने चाहि बट अगर मुंबाई वैसे वाली चीज की बैटिंग इस तरी तकड़ी करते हैं को बाहर करते हैं से दो सब्सक्राइध के लिए बहुत जादा बैटर करेगा चीज बाकी मुंबाई की बैटिंग वैसे देखा जाए तो काफी स्टॉंग है लेकिन अभी रोहित करके दे रह सुर्य कुमार यादौ का भी आप देख रहा है कि पारी किस तरिके से बहुत करते ही जाए हों हर मुकाबली में के पिछले मुकाबले से और जादा बहतर द दिखेगे और संजू समस्टे की कप्तानी बहुत जादा पसंद और यह की अभी रोहित अपनी कप्तानी भी धंग मता अच्छे से करनी होगे और जो उनके बल्लिबाज है आपके बल्लिबाज ही आपकी स्ट्रॉंग है तो आप करके दे भले आप बोलिंग से ना करें लेकिन बैटिंग साप इतना तो वह कर दो और वांखेडे में आप देखते हैं कि जो स्कोर रह सब्सक्राइब इशान किशन आज सामने उनके बूल्ट होंगे, वो बूल्ट उनको मानने देंगा, जिस तरह के सापने पिछले मुकाबले में देखा तो उनका बल्ला नहीं चल पा रहा था, महमा श्रमी के सामने, तो आज बूल्ट है वहाँ पर, तो दिक्कत आपके ओपनर से होगी, जैसा लेग दो बल्लेवाजी रहे, खासतार पर डेप्त का जिस तरहे से सारेच ने सुनील इस्तमाल किया, शाद मुंबई को भी करना पड़ेगा, राजस्तान तो चलो ठीक है, राजस्तान अब ये बता रही है कि वह जौस बटलर हो गए, ठीक है अब और उन्हें और मैच जीत के साथ तौफा दें, उनकी टीम उनको तौफा दें और वो भी एक अच्छी इनिंग खेल के अपने आपको तौफा दें, मैं तो ये चाहता हूँ और उनकी तरफ से इनिगाएंगे, मैं ने सोचा भागी मैं इस वीडियो के लास्ट में आपने ये पहले बोल के अब आपन के अब आपने बोलेंगे नहीं अब तौफा इनिग को मगाना पड़ेगा तो सुनील ने केक मंगा रखा है और मजा आएगा, केक खाने को मिलेगा अब आपने इनिंग्स को बिल्ड करकर खेलू तो ठीक है ऐसा नहीं है कि इशान किशन इस पॉड़ेंगे रहे हैं उनकी इनिंग्स आई भी है जिसमें उन्होंने इनिटेंट दिखाई है लेकिन आपको पता है कि कल क्वालिटी आपके सामने रहेगी आज की डेट में रोहिष शर्मा इसी विकेट जो कि नहीं होनी चाहिए आप रोहिष शर्मा के एक बड़ी जबर्दस पारी आ रही है जो जादा बहतर करेगा अपन जिसमें तो सबी गेंदबाजू ने ले लिये थे जादा रन बस यह है कि फिर से अरजुन को मतने बैत करें वो तो इंगे बैत करें रहे हैं बैत इन में लास्ट मा आते हैं जोफ्रा खेलिंगे आज कमकाबला? मुश्किल है, खेल सकते हैं क्योंकि वो जो खबर आई थी कि वो बेल्जियम गए थे अला कि उन्होंने बड़ा गुस्सा हुए जोफ्रा कि मुझसे बिना पूछे इस तरह कि रिपोर्ट्स क्यों बाहर आ रही है मान के चल रहते हैं आपके ओपर करा गया गुस्ता? माना जा रहा था कि वो राजस्तन गेम के लिए वरेब रहेंगे उस तरीके से अगर आप देखें लेकिन वही चीज है जोफ्रा भी तो out of color लग रहे हैं पूरे तरीके से ठीके injury operate कराकर रहे हैं आपने जो बात करे यार शौकिन के जगा माँ पर शुबिंद भाई अगना आप बात करें कार्थिके ने भी वहाँ पर रहें लीक कर देते हैं आपके वह impact नहीं दिखना है जो आपने डॉमस्टिक में दिखना है पितने साल IPL में जो आपको मौके मेलो यू शावला उपरेटिंगे डिफरेंट लेवल वहाँ आपको यार कॉंपलिमेंट करना एक दूसरे को और अच्छा सपोट देना आपने बोर्स को आप आप देखो भेदभाओ उरोहित का वराट कोली ने बोल दिया जौफरा टो भाई न मानले मैंने देए 1 बोला था भाई कहता अभी पहला मैच ही आप पहले विराट को माना की पर इनके गेमसेंस की तो मैं जासे रहा है चिको यारब कप्तान बताउ जो के कप्तान अगर बात के लिए जिसके उनने बुला कि बटलर को लेकर मुझे भी लग रहा कि उदर से बटलर के रण आ रहे हैं बाकी इधर से आ रहे हैं सूर्य कुमारी यादी इधर से मेरे को लग रहा है की हैटमायर यहां पर डेंजरस होंगे तो मैं उनको कप्तान चुलूंगा और यहां से मेरे लिए बर्डे बॉय रोहिश शर्मा हुआ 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 हम भी बर्डे बॉय पर एक दाव लगाएंगे कि जन दिन के दिन हमें तोफे दें वो runs के तोफे इधर से लोंगे मैं तीलक वर्मा को और जौस बटले था है ठीक है जी बात करते हैं फिर आप लोगों से पूरे दिन बार इसी तरीके से जुड़े रहेंगे अभी इजाज़त दीजिए जय जय भारत